Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं पराध्वनि चिकित्सा या पैरा श्रव्य चिकित्सा यानी कि अल्ट्रासाउंड थेरेपी और अल्ट्रासोनिक थेरेपी के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, यह चिकित्सा जो है अल्ट्रासोनिक चिकित्सा में इसके अंतर्गत पराध्वनि तरंगों के द्वारा उपचार किया जाता है। भौतिक विज्ञान में अल्ट्रासोनिक तरंगे उन्हें कहा जाता है जिन यांत्रिक तरंगों की आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से ऊंची होती है। इन तरंगों को क्वार्ट्ज के क्रिस्टल के कंपनों से उत्पन्न करते हैं। यह ऐसी तरंगें होती हैं जिन्हें मनुष्य अपने कानों से नहीं सुन सकता। इन तरंगों की आवृत्ति बहुत ऊंची यानी कि एक मिलियन साइकिल पर सेकेंड होती है। एक मिलियन साइकिल पर सेकेंड होने के कारण अपने साथ बहुत ऊर्जा ले जाती है। साथ ही इनकी तरंग बहुत छोटी होने के कारण इन्हें एक पतली किरण पुंज के रूप में बहुत दूर तक भेजा जा सकता है। दोस्तों, चिकित्सा विज्ञान में इन्हें बैक्टीरिया के विनाश करने में उपयोग करते हैं। इसके अलावा गठिया रोग व मस्तिष्क में ट्यूमर का पता लगाने के लिए भी अल्ट्रा तरंगों को उपयोग लाया जाता है। खेलों में इसका उपयोग शरीर के अल्ट्रासोनिक साउंड के प्रभाव से के माध्यम से उपचार किया जाता है। इसके उपचार का तरीका क्या होता है दोस्तों? इसमें अल्ट्रासोनिक जनरेटर का उपयोग किया जाता है। इसके द्वारा क्रिस्टल को डायफ्राम से जोड़ा जाता है, जो कि बहुत तेजी से आगे और पीछे की तरफ करता है। इस क्रिया की गति एक या दो मिलियन पर सेकेंड की दर से होती है। इस गति के कारण वायु में घनीकरण यानी कंडेनसेशन और दिक् परिवर्तन यानी रिफ्लेक्शन होता है, जिसको द्रव्य या पानी के माध्यम से चोटग्रस्त भाग में संचालित किया जाता है। इन अल्ट्रासोनिक तरंगों के उत्पादन की प्रक्रिया एक ट्यूब समान रचना से होती है, जिसे ट्रांसड्यूसर कहते हैं। इसके प्रभाव क्या होते हैं दोस्तों अल्ट्रासोनिक चिकित्सा के?
इसके प्रभाव ये किसमें कामयाब होता है? ताजे गुम्बड़ यानी कॉन्ट्यूजन के दौरान इस उपचार का उपयोग नहीं करना चाहिए। किसमें उपचार अल्ट्रासोनिक थेरेपी का प्रयोग नहीं करना चाहिए? कॉन्ट्यूजन में, यानी आपको एकाएक तेजी से चोट लगता है, आ, आपका वो भाग उड़ जाता है, नीला पड़ जाता है, उसी को कॉन्ट्यूजन कहते हैं, यानी गुम्बड़ बोला जाता है। तो इस चोट में यानी ताजे गुम्बड़ जो होता है, जो तुरंत का गुम्बड़ होता है यानी कॉन्ट्यूजन होता है, उसमें अल्ट्रासोनिक थेरेपी का अल्ट्रासाउंड या अल्ट्रासोनिक थेरेपी का प्रयोग नहीं करना चाहिए। एंड हृदय, आंख, कान, दिमाग, स्पाइनल कॉर्ड तथा अंतःस्रावी ग्रंथियों के उपचार करते समय सावधानी बरतनी चाहिए। इस उपचार का प्रयोग एक सप्ताह में एक बार ही होना चाहिए और जब भी इसका उपचार किया जाए तो इसका उपचार 20 बार से अधिक नहीं होना चाहिए। इस उपचार का प्रयोग खेल चोटों में सामान्यतः मुलायम ऊतकों की पोस्ट एक्यूट चोटों पर किया जाता है, जैसे स्प्रेन, स्ट्रेन, टेंडनाइटिस, ब्रसाइटिस आदि। दोस्तों, ये था अल्ट्रासोनिक या अल्ट्रासाउंड थेरेपी के बारे में। दोस्तों, आई होप कि ये आपको समझ में आया होगा। दोस्तों, कभी-कभी एग्जाम्स में ये सब भी पूछ लिए जाते हैं, इसलिए मैंने इन टॉपिक को शामिल किया है। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में यानी पार्ट फाइव में इंफ्रारेड रेंज यानी इंफ्रारेड तरंग थेरेपी के बारे में बताऊंगी। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। दोस्तों, जो भी सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके टॉपिक्स बचे हुए हैं उनको मैं जल्द से जल्द पूरा करने की पूरी कोशिश करूंगी। बस आप मेरे चैनल पे कंटिन्यू बने रहिए। उसके बाद मैं एमसीक्यू क्वेश्चंस भी दूंगी, वे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, पहली बार यदि आप मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट टाइम जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।